आज के वीडियो में हमारे पास एक switch board remote controller device है। तो इस remote controller डिवाइस का connection switch board में किस तरह से किया जाएगा और switch board के लोड को किस तरह से रिमोट के ज़रिए स्टार्ट एंड स्टॉप किया जाएगा, सब कुछ आज के वीडियो में हम समझने वाले हैं। जी हाँ, इस remote controller का यूज़ कर कर आप घर के सभी लोड को रिमोट के ज़रिए भी स्टार्ट स्टॉप कर सकते हैं और switch के ज़रिए भी स्टार्ट स्टॉप कर सकते हैं। चलिए इस remote controller का connection करने के लिए सबसे पहले हम इस switch board को ओपन कर लेते हैं। फिर किस तरह से इसका practically connection किया जाएगा, किस तरह घर के लोड को रिमोट के ज़रिए स्टार्ट स्टॉप किया जाएगा, सब कुछ हम आज के वीडियो में समझने वाले हैं। देखिए, इस remote controller के ज़रिए आप चार लाइट और एक fan को कंट्रोल कर सकते हैं। तो चलिए आज के वीडियो में हम practically connection कर कर इन चार लाइट और एक fan को कंट्रोल करने वाले हैं। देखिए, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और फोर्थ, चार लाइट है। इसके अलावा हमारे पास एक यह सीलिंग Fan है। किस तरह से इन्हें रिमोट के ज़रिए स्टार्ट स्टॉप किया जाएगा समझ लेते हैं। Switch board में देखा जाए तो फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और फोर्थ, तो यह चार switch हमारे पास लाइट को कंट्रोल करने के लिए है और यह fan regulator है जिससे fan की स्पीड कंट्रोल होगी और यह fan के लिए switch है। टोटल पांच लोड को हम इस remote controller के ज़रिए कंट्रोल कर सकते हैं। साथ में आपको एक ड्राइंग भी मिल जाती है जिसे हम समझ लेते हैं। देखिए, हमारे पास ये जो remote controller switching system device है, इसे Black t electroteck company के द्वारा बनाया गया है। चलिए अभी हम इसे ओपन कर लेते हैं। तो हमारे पास यह controller है जिसका connection हमें switch board में करना होता है और साथ में आपको एक रिमोट मिल जाता है। देखिए, रिमोट के ज़रिए किस तरह से लोड को कंट्रोल किया जाएगा वह भी हम समझने वाले हैं। सबसे पहले इस controller का connection समझ लेते हैं। देखिए, यहाँ पर आपको रेड और ब्लैक वायर जो दिया गया है यह इनपुट पावर सप्लाई के लिए फेज और neutral कनेक्ट करना है। ये चार वायर जो चार येलो वायर दिए गए ये लाइट के लिए आपको दिए गए हैं और एक जो ब्लू वायर दिया गया है ये fan के connection के लिए दिया गया है। टोटल आपको पांच वायर यहाँ पर switch board में कनेक्ट करना होगा। इस डिस्प्ले में आपके fan की स्पीड कितनी है आप यहाँ पर वॉच कर सकते हैं। Fan की स्पीड के लिए दिया गया है। देखिए L one, L two, L three and L four, ये चार पॉइंट के ज़रिए आप लाइट को कंट्रोल कर सकते हैं। यह आपको fan के लिए switch दिया गया है, यहाँ से आप fan के स्पीड को कंट्रोल कर सकते हैं। देखिए, remote controller में आपको सबसे पहले दो सेल इस तरह से लगा लेना होगा। Connection किस तरह से किया जाएगा हम ड्राइंग में समझ लेते हैं। तो इस remote controller का connection काफ़ी सिंपल है, चलिए हम समझ लेते हैं। देखिए, यहाँ पर नॉर्मल switch board wiring की गई है। देखिए, controller में जो आपको रेड और ब्लैक वायर दिया गया है इसमें आपको इनपुट पावर सप्लाई कनेक्ट कर देना है। तो देखिए यहाँ पर आप देखिए, आप चाहे तो थ्री पिन प्लग से भी ले सकते हैं, इंडिकेटर से भी ले सकते हैं, कहीं से भी ले सकते हैं। देखिए, इनपुट पावर सप्लाई हो चुकी है। अब लोड को कंट्रोल करने के लिए आपको येलो वायर का यूज़ करना है और fan के लिए ब्लू वायर का यूज़ करना है। देखिए, नॉर्मली आप यहाँ पे देखिए थ्री पिन प्लग से सभी switch में फेस की लूपिंग हो चुकी है जिस तरह नॉर्मल बोर्ड में होती है, और यहाँ से आपके लोड के connection हुए हैं। देखिए, switch को जैसे ही ओपन किया जाएगा आपका लोड यहाँ से कंट्रोल होगा। अब देखिए यहाँ पर हमारे पास जो येलो वायर है उसका connection switch board में जहाँ पर आपने हाफ का वायर कनेक्ट किया है switch के आउटपुट साइड में, एक बार फिर से switch के आउटपुट साइड में आपको येलो वायर्स का connection करना है, इसका ध्यान रखिए। किस तरह से किया जाएगा हम practically समझ लेते हैं। देखिए यहाँ पर हमने switch board की वायरिंग कर कर रखी है, सेफ्टी का आपको ध्यान रखना है। सबसे पहले घर की पावर को आप ऑफ कर दीजिए, सेफ्टी सबसे इम्पॉर्टेंट है। देखिए पावर को हमने ऑफ कर दिया, अभी switch board में कोई भी सप्लाई कनेक्ट नहीं है। ये one two three four total चार switch में हमें connection करना है। तो आप connection को केयरफुली वॉच कीजिए, बहुत ही आसान तरह से हम समझ लेते हैं। देखिए switch board में वायरिंग की बात की जाए तो देखिए यहाँ से switch में हमने ऊपर की तरफ लूपिंग किया है, आप नीचे की तरफ भी कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। देखिए यहाँ से फेस सभी switch में आ चुका है और इंडिकेटर में आ चुका है, ठीक है। और नीचे की तरफ से हमारे लोड में connection गया है। तो हमें करना क्या है, जहाँ से आपका लोड का connection गया है वही में आपको हाफ वायर कनेक्ट कर देना है। देखिए हमारे पास फर्स्ट switch है, सेकंड switch है, थर्ड और ये फोर्थ, टोटल चार switch है और ये हमारे पास fan regulator है। सबसे पहले देखिए हम इन येलो वायर्स का connection कर लेते हैं। देखिए ये हमारे पास जो फर्स्ट येलो वायर है ये एल वन फर्स्ट लाइट के लिए है और ये हमारे पास जो देख सकते हैं ब्लू वायर है ये fan के लिए है। किस तरह से practically connection किया जाएगा समझ लेते हैं। और इन दो वायर्स में हमें क्या करना है, इनपुट पावर सप्लाई कनेक्ट कर देना है। चलिए सबसे पहले हमारे पास जो फर्स्ट येलो वायर है, इस फर्स्ट येलो वायर को फर्स्ट लाइट को जिसको आप कंट्रोल करना चाहते हैं हाफ वायर में कनेक्ट करना है। जहां से आपके लाइट में सप्लाई गई है switch में ऊपर की तरफ फेज वायर कनेक्ट किया गया है, इसे आपको नीचे की तरफ कनेक्ट करना है। इसे आप ध्यान से वॉच कीजिए। देखिए यहाँ पर देखिए हाफ वायर के साथ फर्स्ट हमारा येलो वायर का connection हो चुका है। सेकंड येलो वायर का connection हमें सेकंड switch में हाफ वायर के साथ कर देना है। ऊपर की तरफ फेस कनेक्ट किया गया है। जैसे ही switch को ऑन किया जाएगा तो नॉर्मली क्या होगा, हमारा जो लाइट है वो switch या मेन पावर सप्लाई के ज़रिए ऑन होगा। और जब switch हमारा ऑफ कंडीशन में रहेगा, ध्यान से वॉच कीजिए, जब switch ऑफ कंडीशन में रहेगा तब आप इस remote controller के ज़रिए आपके लोड को स्टार्ट स्टॉप कर सकते हैं, क्योंकि उसे फेज़ यहाँ से मिलेगा। तो जब आपका switch ऑफ रहेगा तब आप इस remote controller के ज़रिए आपको लोड को रिमोट से स्टार्ट स्टॉप कर सकेंगे। चलिए हमें क्या करना है, थर्ड लाइट के लिए यहाँ पर पॉइंट देना है। तो थर्ड लाइट के लिए भी हम यहाँ पर connection कर देते हैं। यदि आप switch से स्टार्ट स्टॉप करना चाहते हैं तो switch के ज़रिए भी स्टार्ट स्टॉप कर सकते हैं। यदि आप remote controller के ज़रिए स्टार्ट स्टॉप करना चाहते हैं तो remote controller के ज़रिए भी हो जाएगा। switch आपका ऑफ कंडीशन में रहेगा तो switch को जो फेज़ है वो यहाँ से इस controller के ज़रिए मिलेगा। चलिए फोर्थ लाइट के लिए अभी हम यहाँ पर फोर्थ लाइट के हाफ वायर के साथ इसका connection कर देते हैं। तो देखिए हमारे पास चारों लाइट के लिए, देखिए चारों लाइट के लिए येलो वायर्स का connection हो चुका है। I hope आपको यह क्लियर हुआ हो, बहुत ही आसान तरह से हम समझ रहे हैं। देखिए चारों लाइट का connection हो चुका है। अब हमें fan का connection करना, fan के लिए हमारे पास एक रेगुलेटर भी है और एक switch है। तो देखिए switch के नीचे की तरफ, देखिए switch में नीचे की तरफ क्या है, अभी फेस की लूपिंग कनेक्ट की गई है और यहाँ पर देखिए रेगुलेटर का वायर लगा हुआ है। तो जो आपका रेगुलेटर का वायर है, इस रेगुलेटर के वायर के साथ में आपको इस controller का ब्लू वायर कनेक्ट कर देना है। देखिए यहाँ पर आपका रेगुलेटर के वायर के साथ में यहाँ पर आपका ब्लू वायर का connection हो चुका है। तो आपका यहाँ पर देख सकते हैं चार लाइट और एक fan का connection हो चुका है। काफ़ी आसानी से आपको ध्यान ये रखना है जो आपका हाफ वायर है, हाफ वायर के साथ में आपको connection करना है। अब हमें इनपुट पावर सप्लाई इस controller में कनेक्ट करना है। तो फेज और neutral आप कहीं से भी ले सकते हैं, चाहे थ्री पिन प्लग से लें या फिर देखिए यहाँ पर आपके पास जो कंप्लीट पावर सप्लाई है यहाँ से ले सकते हैं। कहीं से भी आपको फेज और neutral कनेक्ट करना है। हमारे पास देखिए यहाँ पर एक इंडिकेटर है, तो इंडिकेटर में फेज और neutral दोनों आ रहा है, जो कि डायरेक्टली आ रहा है। तो हम क्या करते हैं, फेज और neutral यहाँ से इस इंडिकेटर से डायरेक्टली कनेक्ट कर देते हैं। आप चाहे तो फाइव पिन प्लग से या जहाँ से भी आप लेना चाहे, बस फेज और neutral आपको डायरेक्टली कनेक्ट करना है। देखिए यहाँ से हम neutral कनेक्ट कर देते हैं, क्योंकि इंडिकेटर में neutral डायरेक्ट आया है तो यहाँ से हमारे पास controller में neutral आ जाएगा। और इसे आपको प्रॉपर कनेक्ट करना है, लूज connection नहीं रहने देना है। आपने कई बार देखा होगा कि switch board में जब आप लोड को कंट्रोल करते हैं तो स्पार्किंग आती है, तो लूज connection के कारण ही आती। connection को आपको फुल टाइट करना है। यहाँ से आपको फेज़ वायर कनेक्ट कर देना है। देखिए यहाँ से हमारे पास controller में फेज़ भी आ जाएगा। तो चलिए हमारे पास कंप्लीट connection हो चुका है, इनपुट पावर सप्लाई का भी हो चुका है, चार लाइट का भी हो चुका है और एक fan का भी हो चुका है। देखिए चार हमारे पास लाइट के लिए पॉइंट है, देखिए वन टू थ्री एंड फोर, और एक हमारे पास fan के लिए connection है। तो fan में जहां पर रेगुलेटर का वायर कनेक्ट था उसके साथ में हमने ब्लू वायर को कनेक्ट कर दिया है। चलिए हमारा connection कंप्लीट हो चुका है। अब किस तरह से practically इन्हें ऑपरेट किया जाएगा वह भी हम समझ लेते हैं। यहाँ से आपको फेज और neutral इंडिकेटर से डायरेक्टली कनेक्ट किया गया है। देखिए इंडिकेटर में जो सप्लाई होती है वो डायरेक्टली आती है, इसलिए हमने यहाँ से दिया है। चलिए हम practically लोड को ऑन करने से पहले यहाँ पर हमने जो एमसीबी को ऑफ किया था उसे आपको ऑन कर लेना है। देखिए अभी सभी लोड को सबसे पहले हम switch board के ज़रिए देखिए फर्स्ट लाइट आपकी ऑन हो चुकी है, सेकंड लाइट आपकी ऑन हो चुकी है, थर्ड लाइट ऑन हो चुकी है और फोर्थ लाइट देखिए switch के ज़रिए ऑन हुई है। और यहाँ से आप switch के ज़रिए ऑफ भी कर सकते हैं। यदि आप इस remote controller के ज़रिए देखिए फर्स्ट लाइट ऑन हुई, सेकंड लाइट ऑन हुई, थर्ड एंड इस तरह से फोर्थ। चारों लाइट को आपने रिमोट के ज़रिए स्टार्ट किया है। Fan को देखिए, Fan को ऑन किया, देखिए Fan ऑन हो चुका है। Fan की स्पीड अभी कितनी है, फोर पर है। देखिए अभी Fan स्टार्ट हो रहा है। Fan के स्पीड को कम करना चाहे तो आप इसी तरह से remote controller के ज़रिए Fan की स्पीड को भी कंट्रोल कर सकते हैं। जितनी स्पीड पर आपको Fan को रन करना है, Fan की स्पीड भी इस controller के ज़रिए चेंज हो जाएगी। देखिए इस तरह से आप आपके लोड को switch के ज़रिए भी स्टार्ट स्टॉप करना चाहे तो switch के ज़रिए भी कर सकते हैं और Remote controller के ज़रिए स्टार्ट स्टॉप करना चाहे तो Remote controller के ज़रिए भी स्टार्ट एंड स्टॉप कर सकते हैं। देखिए first light, second light, third light यहाँ पर ऑन हुई और ये फोर्थ लाइट। इन्हें यदि आपको ऑफ करना है तो इस तरह से आप Remote controller के ज़रिए स्टॉप कर सकते हैं। Fan को स्टार्ट करने के लिए देखिए Fan का एक switch दिया गया है और इन दो बटन से आप Fan के स्पीड को कंट्रोल कर सकते हैं। सो आई होप आपको क्लियर हुआ हो किस तरह से remote controller switch board system का कंप्लीट connection किया जाता है। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक का बटन ज़रूर प्रेस कीजिए। यदि कोई डाउट हो तो कमेंट्स में ज़रूर पूछिए। और यदि आप इस controller को परचेस करना चाहते हैं तो इसकी परचेसिंग लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, जिस पर जाकर आप इस प्रोडक्ट को परचेस कर सकते हैं। सो आज के लिए इतना ही। Thanks friend.